Hello everyone, I am Priyanka Gaur. Welcome back to my channel Learning With Pace. हम लोग Class 6 Civics का फर्स्ट चैप्टर कर रहे हैं। The chapter name is UnderstandingDiversity and इस चैप्टर का ये हम लास्ट पार्ट अभी करेंगे and the topic name is unity in diversity. तो इंडिया की अगर हम डाइवर्सिटी की बात करें, it has always been recognised as a source of its strength. तो इंडिया की जो डाइवर्सिटी है इसको हम एक स्ट्रेंथ का सोर्स मानते हैं। इसका एक आगे एग्जाम्पल भी दिया गया है, जैसे कि अगर हम उस टाइम पीरियड की बात करें जब ब्रिटिशर्स हम पर रूल कर रहे थे, तो ब्रिटिशर्स को अपोज करने के लिए सभी लोग एक साथ मिलकर सामने आए एंड सबने ब्रिटिशर्स को अपोज किया था। तो ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट विमेन, मैन जो अलग-अलग culture and different religious and regional background से थे, सब साथ में मिलकर सामने आए एंड ब्रिटिशर्स को अपोज किया। इसके अलावा जितने भी फ्रीडम मूवमेंट यहाँ चलाए गए, तो इन सभी फ्रीडम मूवमेंट में हजारों की संख्या में जो लोग थे उन्होंने पार्टिसिपेट किया था एंड ये सभी लोग एक दूसरे से अलग बैकग्राउंड से बिलोंग करते थे, लेकिन फिर भी सब लोगों ने साथ में मिलकर काम किया ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट, साथ में मिलकर सबने ब्रिटिशर्स को अपोज किया था। इसके अलावा जो भी एक्शंस लिए जाते थे ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट वो भी साथ में मिलकर डिसाइड किए गए। इसके अलावा जो भी ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट बोलता था ब्रिटिशर्स उनको उठाकर जेल में डालते थे। तो जब सब लोग मिलकर ब्रिटिशर्स को अपोज कर रहे थे तो इन सभी को जो है जेल में डाल दिया गया था। तो इतनी डाइवर्सिटी होने के बावजूद भी सब लोगों ने साथ में मिलकर ब्रिटिशर्स को अपोज किया था एंड साथ में मिलकर जेल भी गए थे। इसके अलावा सभी लोग जो हैं जिन्होंने मूवमेंट में, फ्रीडम मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया था, ब्रिटिशर्स को अपोज करने के लिए तरह-तरह के डिफरेंट वेज भी निकाल रहे थे। अगर हम ब्रिटिशर्स की बात करें तो ब्रिटिशर्स यहाँ पर जो है अपना रूल कंटिन्यू करना चाहते थे, बट विद अ प्लान। इन्होंने एक पॉलिसी बनाई, इन्होंने सोचा कि क्यों ना यहाँ पर एक डिवाइड वाली पॉलिसी जो है वो खेली जाए। तो इनको ना ये पता था कि हमारा भारत जो है ना वो अलग-अलग ग्रुप में बटा है, कास्ट के बेसिस पर, वर्ण के बेसिस पर। तो जब ब्रिटिशर्स को ये बात पता चली तो उनको लगा कि क्यों ना यहाँ पर डिवाइड एंड रूल वाली पॉलिसी खेली जाए। डिवाइड एंड रूल का मतलब ये है कि इन लोगों के बीच में हम, अम, जो है मन मुटाव कराते रहेंगे एंड हम लोग जो है इंडिया पर रूल करते रहेंगे।
ठीक है, तो कौन रूल करते रहेंगे? ब्रिटिशर्स यहाँ पर रूल करते रहेंगे, लेकिन जो लोग हैं उनके बीच में डिफरेंसेस होते रहेंगे, मन मुटाव होते रहेंगे, ऐसा इनका मानना था ब्रिटिशर्स का। एंड ब्रिटिशर्स ने डिवाइड एंड रूल वाली पॉलिसी अपनाई थी, लेकिन ये पॉलिसी जो है इनकी फेल हो गई थी, क्योंकि भले ही लोग एक दूसरे से अलग हैं, अलग-अलग बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, लेकिन जब ब्रिटिशर्स की बात आई तो सबने साथ में मिलकर यूनाइट किया एंड साथ में मिलकर ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट आवाज उठाई। अब यहाँ पर नीचे ना ये एक सॉन्ग दिया हुआ है, ठीक है, एक बार ये सॉन्ग पढ़ लेना। तो ये जो सॉन्ग है ना, ये पता है कब गाया गया था? जब जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था अमृतसर में, तब उसके बाद ये सॉन्ग गाया गया था। चलिए अब इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में बात करते हैं। तो जलियांवाला बाग मैसेकर कहाँ हुआ? अमृतसर में हुआ। तो उस टाइम पर हुआ ये था कि हमारे यहाँ से अलग-अलग लोग जो हैं, अलग-अलग बैकग्राउंड से बिलोंग करने वाले लोग, अ, ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट प्रोटेस्ट करने के लिए जलियांवाला बाग पहुंचे थे। एंड इस मूवमेंट में मैन भी थे, विमेन भी थी, हिंदूज भी थे, इसके अलावा Sikh, Muslim, rich and poor people भी थे। एंड सभी लोगों ने ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट जलियांवाला बाग में जो है प्रोटेस्ट किया था। एंड सभी लोग अनआर्म्ड थे। अनआर्म्ड का मतलब है जब ये प्रोटेस्ट करने गए तो इनके पास किसी भी तरीके के आर्म नहीं थे, कोई भी वेपन्स नहीं थे। ये पीसफुल प्रोटेस्ट कर रहे थे अगेंस्ट ब्रिटिशर्स। बट इस टाइम पर हुआ ये कि ब्रिटिशर्स, जैसा कि वो चाहते थे कि कोई इनके अगेंस्ट ना बोले, तो इस टाइम पर जब ब्रिटिशर्स ने ये देखा कि बहुत सारे लोग इनके अगेंस्ट प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो ब्रिटिश जनरल ने अपनी आर्मी को कहा कि ओपन फायर कर दीजिए। तो ओपन फायर में यहाँ पर हजारों की संख्या में लोग मारे गए। एंड हमारे लोग इसलिए इतनी संख्या में मारे गए क्योंकि लोग अनआर्म्ड थे, क्योंकि पीसफुल तरीके से वो प्रोटेस्ट कर रहे थे। एंड फिर बाद में ये सॉन्ग कंपोज किया गया एंड ये सॉन्ग जो है उन लोगों की मेमोरी में गाया गया जो लोग, मतलब वो ब्रेव पीपल जो जलियांवाला बाग में बैठकर पीसफुल तरीके से प्रोटेस्ट कर रहे थे, तो उनकी मेमोरी में ये जो सॉन्ग है ये कंपोज किया गया था। ठीक है, चलिए अब आगे देखते हैं। Songs and symbols that emerged during the freedom struggle serves as a constant reminder of our country's rich tradition of respect for diversity. देखो, जितने भी सॉन्ग एंड सिंबल्स का यूज किया गया ड्यूरिंग फ्रीडम स्ट्रगल, क्योंकि फ्रीडम स्ट्रगल के टाइम पर तरह-तरह के सॉन्ग गाए गए, ठीक है, इसके अलावा तरह-तरह के सिंबल्स यूज किए गए, ओके, तो ये जो सॉन्ग एंड सिंबल है ये हमारे देश की, अ, जो डाइवर्सिटी है ना उसकी तरफ एक रिस्पेक्ट शो करते हैं। क्यों? क्योंकि इन सॉन्ग में, इन सिंबल्स में हर एक cultural, regional and religion background का ध्यान रखा गया था।
एंड क्या आपको पता है कि इंडियन फ्लैग की एक स्टोरी है? स्टोरी ये है कि इंडियन फ्लैग को एज अ सिंबल यूज किया जाता था to protest against the British by people everywhere. तो क्या होता था कि जहां जहां ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट प्रोटेस्ट करना होता था वहां पर ये तिरंगा लहराया जाता था एज अ सिंबल, ये दिखाने के लिए कि हम ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू ने बुक लिखी जिसका नाम है the discovery of India. Direct question बनता है एंड बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू ने ये बुक लिखी थी। जवाहरलाल नेहरू कौन थे? ये इंडिया के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे, ठीक है। तो इन्होंने ये बुक लिखी and Nehru says that Indian unity is not something imposed. ये कहते हैं अपनी इस बुक में कि जो इंडिया में ये आप यूनिटी देख रहे हो, इस डाइवर्सिटी के बीच में, जो लोगों के बीच में ये यूनिटी, that means ये जो एकता देख रहे हो ना लोगों के बीच में, ये एकता बाहर से इम्पोज नहीं है, ये यूनिटी लोगों के दिल से आई है। It was something deeper and within its fold. तो यहां पर ये कहते हैं कि ये यूनिटी डाइवर्सिटी में जो है लोगों के दिल से आई है, ना कि कहीं बाहर से ये इम्पोज है। इसके अलावा इन्होंने ये कहा कि यहाँ पर अलग-अलग कस्टम एंड रिलीजन को प्रैक्टिस करने वाले लोग रहते हैं, लेकिन ये लोग एक दूसरे की तरफ एक वाइडेस्ट टॉलरेंस दिखाते हैं एंड एक दूसरे के धर्म की, एक दूसरे के कल्चर की रिस्पेक्ट करते हैं, उसको एक्नॉलेज करते हैं, इसके अलावा उसे एनकरेज भी करते हैं। एंड ये जो टर्म है ना यूनिटी इन डाइवर्सिटी, ये टर्म नेहरू जी ने ही कॉइन की थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक और आ गया। देखो इसी तरीके से एग्जामिनर जो है ना छोटी-छोटी लाइनों से क्वेश्चन उठाता है, इसलिए कहते हैं कि एनसीईआरटी जो है ना वो नोट्स से मत पढ़ना कभी भी, हमेशा लाइन टू लाइन इसको पढ़ो। हर एक लाइन हमें कुछ सिखाती है एंड हर एक लाइन से कहीं ना कहीं से क्वेश्चन तो बनता ही बनता है, ठीक है। तो ये जो यूनिटी इन डाइवर्सिटी है ये टर्म नेहरू जी ने कॉइन की थी। इंडिया का नेशनल एंथम किसने कंपोज किया? क्वेश्चन आ सकता है। ये कंपोज किया था रविंद्रनाथ टैगोर जी ने। एंड जो ये नेशनल एंथम है हमारा, ये भी एक एक्सप्रेशन है to show the unity of India. मतलब नेशनल एंथम में भी आप देखोगे तो यूनिटी दिखाई है इस डाइवर्सिटी की, हमारे भारत की एकता दिखाई है। देखो नेशनल एंथम एक बार देखो तो उसमें जब आप लाइन देखोगे तो लाइन है पंजाब सिंध गुजरात मराठा। तो आप यहां पर क्या देख रहे हो कि अलग-अलग प्लेसेस के नाम दिए गए हैं, इनफैक्ट अलग-अलग धर्म के बारे में बताया हुआ है। तो कहीं ना कहीं आप ये देखते हो कि नेशनल एंथम जो है ना वो हमारे देश की, इंडिया की, प्यारे से भारत की यूनिटी को शो करता है।
In what ways does the national anthem describe this unity? तो जैसा कि मैंने बताया कि इसके आप लिरिक्स देखोगे तो आपको पता चलेगा कि किस तरीके से यूनिटी को शो किया गया है। अच्छा, इसको पहली बार कब गाया गया था? तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, हालांकि इसको एनसीईआरटी में बताया नहीं हुआ है तो, लेकिन फिर भी इस चीज़ के बारे में आपको, आपको नॉलेज होनी चाहिए। तो 27 दिसंबर 1911 को इसको कैलकाटा में गाया गया था, ठीक है। अब चलिए, हमारा जो ये फर्स्ट चैप्टर है ये कंप्लीट हो गया। अब हम सेकंड चैप्टर पर मिलते हैं। इसके अलावा आप मेरे साथ टेलीग्राम पर, इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं। कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। Thank you so much for watching this video. Bye bye.